जय श्री केदार, शिवशंकर शंभो। केदारनाथ का मंदिर भारत के उत्तराखंड राज्य के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। केदारनाथ का मंदिर 11,755 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। केदारनाथ जाने के लिए हमें पहले हरिद्वार पहुंचना पड़ता है। हरिद्वार से हम उत्तराखंड राज्य के बसों से या अपनी खुद की गाड़ियों से ऋषिकेश, देवप्रयाग, रुद्रप्रयाग, गुप्तकाशी होते हुए सोनप्रयाग तक जा सकते हैं। सोनप्रयाग तक ही हमारी गाड़ियां जाती है। हरिद्वार से सोनप्रयाग 240 किलोमीटर पड़ता है। सोनप्रयाग से आगे 5 किलोमीटर गौरीकुंड पड़ता है। सोनप्रयाग से गौरीकुंड तक हमें वहां की लोकल टैक्सियों से जाना पड़ता है। गौरीकुंड से केदारनाथ का अंतर 17 किलोमीटर है। गौरीकुंड से केदारनाथ तक हम पैदल, घोड़े खच्चर या डोली में जा सकते हैं। हिमालय पर्वत की गोद में केदारनाथ का मंदिर 12 ज्योतिर्लिंग में सम्मिलित होने के साथ साथ चार धाम और पंचकेदारों में से भी एक है। यहाँ की प्रतिकूल जलवायु के कारण यह मंदिर अप्रैल से नवंबर माह के मध्य ही दर्शन के लिए खुलता है। पत्थरों की कत्यूरी शैली से बने इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि इसका निर्माण पांडवों के पुत्र महाराजा जन्मेजय ने किया था। यहाँ स्थित स्वयंभू शिवलिंग अति प्राचीन है। आदि शंकराचार्य जी ने इस मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था। मंदिर को 3 भागों में बांटा जा सकता है: गर्भगृह, मध्य भाग और सभा मंडप। गर्भगृह के मध्य भाग में भगवान श्री केदारेश्वर जी का स्वयंभू ज्योतिर्लिंग स्थित है, जिसके अग्रभाग पर गणेश जी की आकृति और साथ ही मां पार्वती का श्री यंत्र विद्यमान है। ज्योतिर्लिंग पर प्राकृतिक यज्ञोपवीत और ज्योतिर्लिंग के पृष्ठभाग पर प्राकृतिक स्फटिक माला को आसानी से देखा जा सकता है। श्री केदारेश्वर ज्योतिर्लिंग में नवलिंगाकार विग्रह विद्यमान है। इस कारण इस ज्योतिर्लिंग को नवलिंग केदार भी कहा जाता है। श्री केदारेश्वर ज्योतिर्लिंग के चारों ओर विशालकाय 4 स्तंभ विद्यमान है, जिसको चारों वेदों का द्योतक माना जाता है, जिन पर विशालकाय कलनुमा मंदिर की छत टिकी हुई है। ज्योतिर्लिंग के पश्चिम की ओर एक अखंड दीपक जलता है, जो कई हजारों सालों से निरंतर जलता आ रहा है। गर्भगृह की दीवारों पर सुंदर आकर्षक फूलों और कलाकृतियों को उकेरकर सजाया गया है। गर्भगृह में स्थित चारों विशालकाय खंभों के पीछे से स्वयंभू ज्योतिर्लिंग भगवान श्री केदारेश्वर जी की परिक्रमा की जाती है। मंदिर की पूजा श्री केदारनाथ द्वादश ज्योतिर्लिंग में से एक मानकर की जाती है। प्रातः काल में शिवपिंड को प्राकृतिक रूप से स्नान कराकर उस पर घी लेपन किया जाता है। तत्पश्चात धूप और दीप जलाकर आरती उतारी जाती है। इस समय यात्रीगण मंदिर में प्रवेश कर कर केदारनाथ जी की पूजा कर सकते हैं।
संध्या के समय भगवान का श्रृंगार किया जाता है। उन्हें विविध प्रकार के चित्ताकर्षक ढंग से सजाया जाता है। केदारनाथ जाते हुए प्रकृति ने हिमालय की गोद में छुपाए हुए अपने सुंदर प्राकृतिक नज़ारों के दर्शन भी आपको होते हैं। दोस्तों, आप भी केदारनाथ जाकर भगवान भोलेनाथ के पवित्र और आनंददायी दर्शन लेने के सौभाग्य अवश्य प्राप्त करें। धन्यवाद। हर हर महादेव।